Hello everyone, welcome once again in a new class. एक और नई क्लास में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम देखेंगे जो निबंध लेखन है, है ना। निबंध लेखन हमने एक टॉपिक किया था और उस पर अब देख लेते हैं कि जो टॉपर्स स्टूडेंट रहे हैं पिछले वर्षों में, उन्होंने किस विषय पर निबंध लिखा है और किस किस तरीके से लिखा है। तो इस तरीके से आपको भी लिखना है या फिर इससे भी बेटर लिख सकते हैं आप, थोड़ा सा देख लीजिए। देखने से क्या है कि आपको पता चल जाएगा कि निबंध लेखन किस तरीके से लिखेंगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिलेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो निबंध है, इस निबंध में पहले तो जो टॉपिक है वो है नारी सशक्तिकरण। इस विषय पर जरूर पूछा जा सकता है ये टॉपिक नारी सशक्तिकरण, ये तो एवरग्रीन टॉपिक है, हर बार इस पर लगभग लगभग पूछा जाता है। ठीक है, हम संभावित टॉपिक ही देख सकते हैं, बाकी परमा फाइनली तो हम ये नहीं कह सकते कि यही आएगा और आप केवल यही याद करके जाइए। इस तरीके से झूठी चीज़ें मैं आपको झूठी झूठे कथन नहीं करता मैं। तो राइट आंसर ये है, मतलब इसका ये रहेगा कि आप इस टॉपिक पर एक थोड़ा सा अच्छा निबंध तैयार कर लीजिएगा। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने आपको पिछले वीडियो में भी दिखाए थे, अगर आपने वो पिछला वीडियो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर मैं लिंक दे दूंगा और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा। और इसके अलावा आप हमारा जो Telegram Channel है वहाँ ज्वाइन कर दीजिए, वहाँ पर भी मैं लिंक शेयर करता हूँ और हमारे ऐप में सारी चीज़ें आपको एक ही जगह पर मिल जाएगी, उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए बात करते हैं, हम तीन स्टूडेंट्स की कॉपी देखेंगे। उसमें सबसे पहली कॉपी जो आप ये पर देख रहे हैं, नारी सशक्तिकरण, यह एक टॉपिक है और इस पर जो निबंध लिखा है, तो यहाँ पे कुछ क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान से देखनी है वो सारी चीज़ें बताऊंगा। पहले तो राइटिंग देख लीजिए बच्चे की, बहुत ही अच्छी राइटिंग है, बहुत ही सुंदर राइटिंग है। दूसरा ये है कि इसने जो टॉपिक जो हेडिंग्स लिखी है, टॉपिक की जो हेडिंग है वो भी ब्लैक पेन से लिखी है। निबंध की रूपरेखा, इसमें जो आपको अलग अलग जो पॉइंट्स लिखना है, जैसे प्रस्तावना और से शुरू करते हुए आपको एंड में जाना है उपसंहार तक, तो इस तरीके से पॉइंट बना करके लिख दीजिएगा, ठीक है। और पहला पॉइंट का ना प्रस्तावना होती है और दूसरा लास्ट जो पॉइंट होता है वो होता है उपसंहार। तो ये दो चीजें तो लिखनी है, मैंने पहले वीडियो में भी आपको बताया था। और बीच में आप दो तीन पॉइंट अपने हिसाब से जो है वो बना सकते हैं। जैसे कि इसने बनाया है, पहला है प्रस्तावना, दूसरा है नारी सशक्तिकरण की आवश्यकता क्यों है, फिर है नारी सशक्तिकरण का महत्व या उपाय, मतलब नारी सशक्तिकरण कैसे किया कैसे किया जाए, कैसे कर सकते हैं, इसके लिए हम ये उपाय इसमें बताए गए हैं। और अंत में है उपसंहार, ठीक है। तो ये जो है वो इस बच्चे ने इस तरीके से पॉइंट्स लिखे हैं। आइए देखते हैं कि इसमें क्या क्या चीजें जो है उसने लिखी है। सबसे पहले तो है प्रस्तावना। देखिए इसने उपसंहार गलती से लिख दिया था, फिर बाद में उसे याद आया कि नहीं नहीं उपसंहार नहीं होता है, सबसे पहले तो प्रस्तावना होती है। मतलब ये चीजें कब होती है, जब आपने थोड़ा सा तैयारी आपकी गड़बड़ा जाती है, इस प्रकार होता है। तो राइट मतलब ये हो कि आप लिख लिख करके अभ्यास कर लीजिए। तो पहला रहेगा प्रस्तावना। सबसे पहले आपको लिखनी है कि विधाता द्वारा रचित इस सृष्टि में नर और नारी एक रथ के दो ऐसे पहिए हैं जिनके सामंजस्य सामंजस्य से जीवन रूपी गाड़ी गतिमान रहती है। लेकिन प्राचीन समय से अनेक कारणों यथा सामाजिक कारण, धार्मिक कारण, आदि कारणों से महिलाएं अपना अनु, अपना समुचित विकास नहीं कर पाई थी। इस कारण नारी सशक्तिकरण आज के युग में आवश्यक है। तो ये एक प्रस्तावना बच्चे ने रख दी। उसके बाद फिर इस तरीके से लिखेगा नारी सशक्तिकरण की आवश्यकता। देखिए तीनों जो कॉपीज देखेंगे उसमें तीनों के अलग अलग पॉइंट रहेंगे, ठीक है ना, स्वाभाविक रूप से। तो आपको मैं दिखा देता हूँ, पहले इसकी देख लीजिए, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। ये जो है ना, ये जो पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो पीडीएफ आपको मैं डाल दूंगा, टेलीग्राम चैनल में भी डाल दूंगा, और साथ ही साथ हमारा जो ऐप है वहां पर भी आपको ये पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, तो वहां से भी आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। आ, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, और हमारे Telegram Channel पर भी आप जुड़ सकते हैं, साथ ही साथ हमारे इंस्टाग्राम पर और फेसबुक पेज पर भी आप, पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। सभी के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। नेक्स्ट लिखा है नारी सशक्तिकरण की आवश्यकता। तो भारतीय नारियां परंपरागत रूप से घर की चार दीवारी में कैद रही हैं, इस कारण वे कभी अपना विकास नहीं कर पाई। भारतीय पुरुष प्रधान मानसिकता के कारण भी महिलाएं कभी भी अपना जो है वो स्तर ऊंचा नहीं उठा पाई। वे विभिन्न क्षेत्रों में आज भी पिछड़ी हुई हैं। इस कारण उनके समग्र विकास करने में, ताकि वे देश के विकास में अपना योगदान दे सके, नारी सशक्तिकरण आवश्यक है। तीसरा पॉइंट लिखा है नारी सशक्तिकरण का महत्व और उपाय। तो आप इसे पढ़ लीजिएगा, मैं इसकी पीडीएफ आपको अवेलेबल करा दूंगा, ठीक है। वर्तमान सरकार ने नारी सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए अनेक उपाय किए हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और ये आप इस तरीके से इसे पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर लिखा उपसंहार, और उपसंहार में हमेशा पॉजिटिव चीज़, मतलब एक आपको एक, एक सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाते हुए इसका कंक्लूजन करना है, इसका समापन करना है। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है बच्चे ने कि नारी सशक्तिकरण आज के युग की सर्वाधिक महत्व आवश्यकता है। महिलाओं के विकास हेतु उनको विभिन्न क्षेत्रों में प्रगति के अवसर प्रदान किए जाएं, है ना, प्रदान किए गए हैं। मतलब ये लिखा, मतलब एक, एक आशावादी दृष्टिकोण कि भाई ऐसा किया जाना चाहिए, हमें उन्हें उन्हें जो है वो उचित उनके अवसर जो है उपलब्ध कराए कराए जाने चाहिए, महिलाओं का सम्मान किया जाना चाहिए। आज महिला हर क्षेत्र में जो है वो अपना अपनी प्रतिभाओं का प्रदर्शन कर रही हैं, तो निश्चित रूप से महिलाओं को जो है वो कंधे से कंधा मिलाते हुए आगे बढ़ने के अवसर उपलब्ध किए जाने चाहिए। तो एक एक चाहिए करते, मतलब इस प्रकार चाहिए चाहिए होना चाहिए अंत में, ये जो है वो आपको लिखना है। तो ये कॉपी देखी थी, मैं एक दूसरी कॉपी और दिखा देता हूँ आपको। एक और बच्चा है जिसने भी लिखा है, इसने भी नारी सशक्तिकरण पर लिखा है निबंध, और पहले वाले और इस वाले बच्चे की कॉपी में आपको निश्चित रूप से एक अंतर जो है वो देखने को मिलेगा। इसने डायरेक्ट टॉपिक लिख दिया और फिर लिखना शुरू कर दिया। उसने क्या कहता, पॉइंट्स लिख दिए थे, तो आप पहले तो हेडिंग डाल दीजिए, उसके बाद फिर आप पॉइंट्स डाल दीजिए। और दूसरा ये था कि या तो आप जो चीज़ लिखते हो उसे अंडरलाइन कर दीजिए या फिर उसे ब्लैक पेन से लिख दीजिए। मैं बार बार कह रहा हूँ, आप ब्लैक पेन का यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप जो है वो करेंगे।
लिखा है प्रस्तावना। प्रस्तावना वही, नारी जातियां समाज में पिछड़ी हुई हैं, समाज में नारी जाति को संग्रह संगठित होने की आवश्यकता है। नारी समाज में पुरुषों की पत्नी के रूप में अर्धांगिनी बनकर जीवन जीती है। नारियों की वर्तमान में नारी सशक्तिकरण आवश्यक है। और ये लिखा है, ये कॉपीज मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा, आप देख लीजिएगा। आगे लिखा है नारी सशक्तिकरण क्या है, तो नारियों को लिखा है ना कि नारियों को भी पुरुषों के समान समाज में जीने के लिए सुविधापूर्वक शक्तियां प्रदान की जानी चाहिए और यह है नारी सशक्तिकरण। फिर लिखा है नारी सशक्तिकरण में बाधा क्या क्या है, तो नारी सशक्तिकरण में पिछड़ा समाज एक प्रमुख बाधा है। अंधविश्वास भी इसमें योगदान देती है। समाज में गरीबी और शिक्षा इसके लिए मुख्य भूमिका निभाती है। नारी सशक्तिकरण वर्तमान में सरकार की कमजोर प्रयास भी एक बाधा है और इस तरीके से लिखा है बच्चे ने। नेक्स्ट लिखा है नारी सशक्तिकरण के सहायक तत्व। नारी सशक्तिकरण का प्रमुख सहायक पुरुष प्रधान समाज की पराजय पराजय होना है। पुरुष यदि ये स्वीकार कर ले तो यह विरोध पूर्वक, और देख लीजिए भाई ये बच्चे ने लिखा है। और अंत में लिखा है नारी सशक्तिकरण के लाभ, क्योंकि एक सशक्त नारी ही समाज में जीवन जी पाती है, उसके जीवन में कोई बाधा नहीं आती। सशक्त नारी अपने बच्चों को तो लिखा है। और अंत में लिखा है उपसंहार, इस प्रकार नारी सशक्त नारी अपने समाज का उत्थान करने में विशेष योगदान देती है। पिछड़ी नारियां समाज में पिछड़ी रह जाती हैं। वर्तमान में नारियां सभी सरकारी नौकरियों में पुरुषों के बराबर सम्मान प्राप्त कर रही है। सभी विभागों नारी योगदान दे रही है, हर रही है। तो ये जो है वो हमने <clears throat> देख लिया। और एक और अंतिम जो तीसरी कॉपी है <clears throat> वो है निबंध लिखा है इस बच्चे ने, और इसने भी लिखा है नारी सशक्तिकरण पर निबंध लिखा है। ठीक है, नारी सशक्तिकरण पर ब्लैक पेन से इस बच्चे ने लिखा यहाँ पे निबंध टॉपिक, उसके बाद फिर लिखी प्रस्तावना, फिर नारी सशक्तिकरण से तात्पर्य, वर्तमान भारत में नारी सशक्तिकरण, नारी सशक्तिकरण के प्रभाव या महत्व, और पर अंत में लिखा है उपसंहार। प्रस्तावना में लिखा है कि नारी सशक्तिकरण को अपना कर न केवल गांव और शहर का बल्कि देश का भविष्य भी बदला जा सकता है, और आज ये बात अपनाई जानी चाहिए। नारी निंदा मत करो, नारी गण की जान, नारी से नर निपजे उठे प्र, भक्त प्रहलाद समान। बहुत बढ़िया भाई, इसने काव्य पंक्तियाँ निश्चित रूप से अगर आपको याद है तो ज़रूर लिख देनी चाहिए। एक दो काव्य पंक्तियाँ अगर आप बीच में दो, दो तीन जगह अगर आप लिख देते हैं तो एक बहुत ही प्रभावशाली निबंध हो जाता है आपका, एग्जामिनर पर बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ेगा। नारी को महत्व दिया जाना चाहिए लिखा है। और उसके बाद दूसरा पॉइंट है नारी सशक्तिकरण से तात्पर्य। नारी सशक्तिकरण से तात्पर्य क्या है आ, कि नारी को करना अर्थात एक नारी को शांति अपना, और जो भी लिखा है बच्चे ने उसे आप लोग देख लीजिएगा। फिर लिखा है नारी तुम पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर उपवन में। लिखा है नेक्स्ट तीसरा, भारत वर्तमान भारत में नारी सशक्तिकरण, नारियों को वर्तमान में सभी सुविधाएं उपलब्ध कराई गई है। कहा भी गया है नारी निंदा मत करो। और फिर आगे भी लिखा है प्राचीन भारत में अर्थात नर के बाए क्या नारी की भूमिका है, और माँ बेटी बहन हाय क्या संग नारी लाई है।
तो भाई इसने जो काव्य पंक्तियाँ लिखी है, इससे इसका जो निबंध है वो और भी ज़्यादा प्रभावशाली हो गया है। इस बात का ध्यान रखते हुए आप भी अपने निबंध को तैयार कर लीजिए। जो कुछ खास खास जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना, उनको तैयार कर लीजिए। बिल्कुल आपको तैयार करके ही जाना पड़ेगा। बाकी आप अगर ये सोचते हैं कि नहीं नहीं निबंध तो कुछ भी नहीं है, हम तो एग्जाम में जाके जो भी आएगा वो लिख देंगे, तो बेटा जो भी आएगा वो लिखने से नंबर नहीं मिलेंगे, तो आपको टॉपिक तो तैयार करना ही पड़ेगा। नारी सशक्तिकरण के प्रयास इसने बच्चे ने लिखा है और फिर यहाँ पर लिखा है अंत में उपसंहार, लिखा है समग्र संस्कृति की मुस्कान, भारत की पहचान, लड़, लड़का लड़की एक समान, नारी सशक्तिकरण का प्रयास हमें भी करना चाहिए। देखिए ना, चाहिए अब आ रहा है ना, जो तीन कॉपीज हमने देखी उसमें मेरे हिसाब से आ, सबसे बेस्ट कॉपी यही है। आप भी बताइए मुझे सब आपको अच्छी कॉपी कौन सी लगी, क्योंकि कोई भी कार्य केवल कानून से ही सफल नहीं होता, उसमें हमारा भी योगदान होना चाहिए, आया ना, फिर भी चाहिए। और हम लोगों को नारी सशक्तिकरण के प्रति जागरूक करना चाहिए। एक बार फिर से चाहिए, आशावादी दृष्टिकोण अपनाना है आपको। जय हिंद, जय भारत। ठीक है, तो ये हमने देखी तीन स्टूडेंट्स की कॉपी में, तीनों की पीडीएफ आपको अवेलेबल करा दूंगा। इसी तरीके से मैं आपको अलग अलग सब्जेक्ट्स के जो टॉपर स्टूडेंट्स रहे हैं उनके भिन्न भिन्न कॉपियाँ भी मैं दिखाते रहता हूँ और चैप्टर्स भी हम पढ़ते हैं। लाइव क्लास होती है हमारी एवरीडे शाम को आठ बजे, सुबह छः बजे। और इसके अलावा हमारा ऐप है जहाँ पर कंप्लीट कोर्स हमने अवेलेबल कराया है, साथ ही साथ वहाँ पर आपको हमने मॉडल पेपर्स अवेलेबल कराए हैं लेटेस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग। दस दस मॉडल पेपर्स हमने सभी सब्जेक्ट्स के तैयार किए हैं। वहाँ पर आपको ऑनलाइन टेस्ट की सुविधा हमने प्रोवाइड कराई, हमने टेस्ट सीरीज लॉन्च की है, तो आप जब अपनी इच्छा हो तब वहाँ पर आप जाके टेस्ट सीरीज दे सकते हो। हमारे ऐप में आपको सारी ये सुविधा मिलेगी और उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ जाकर के भी आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले स्टोर से भी कर सकते हैं। हमारा पीडीएफ जो Telegram Channel है वो भी आप।